जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Vivo IPL 2021 के बारे में। तो इस लीग का मैच नंबर 8 होने वाला है जो कि पंजाब और चेन्नई के बीच में खेला जाएगा। तो मैं इसी मैच की पूरी कंप्लीट एनालिसिस और प्रेडिक्शन इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप 100% विनिंग कर सकते हैं। तो 100% विनिंग करने के लिए आपको पूरे वीडियो में बने रहना होगा, वीडियो का कोई भी भाग नहीं छोड़ना होगा, वीडियो में दिए गए सारे इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते जाना होगा, आप ईजिली विन कर जाएंगे दोस्तों इस मैच में। तो पहले ये बात कर लेते हैं आपको इस कंप्लीट वीडियो में क्या-क्या जानकारी मिलने वाली है जिससे आप 100% विन कर सकते हैं। तो पहले तो आपको इस मैच का पिच रिपोर्ट मिलेगा, पिच कैसा बिहेव कर रहा है, बैटिंग पिच रहेगा, बॉलिंग पिच रहेगा, कितना स्कोर बनेगा, वो सारा कुछ डिटेल एनालिसिस मैं बताऊंगा दोस्तों इस पिच के बारे में। उसके बाद दोस्तों आपको मैं बताऊंगा कि कौन से दोनों टीमों में कौन से टीम आपका तगड़ी है, कौन सी टीम जीत सकती है, किसका पलड़ा भारी है, वो भी बताऊंगा दोस्तों। इनका करंट फॉर्म भी बताऊंगा और कुछ रिकॉर्ड्स भी बताऊंगा। उसके बाद आपको मैं प्लेयर स्टेटस बताऊंगा, कौन से प्लेयर कैसे फॉर्म में से गुजर रहे हैं, किनको रखने से आपके लिए अच्छा रहेगा, किनको नहीं रखना चाहिए इस मैच में, सारा कुछ बताऊंगा दोस्तों डिटेल में। और उसके बाद आपको मैं Playing 11 बताऊंगा, इस मैच में कौन Playing 11 रहने वाले हैं। उसके बाद आपको की प्लेयर ही बताऊंगा, दोनों तरफ से, दोनों ही टीमों की तरफ से की प्लेयर कौन रहने वाले हैं। उसके बाद आपको मैं कप्तान और वाइस कप्तान के भी ऑप्शन बताऊंगा, तो पूरे वीडियो में बने रहेंगे। एक और बात दोस्तों, एक टीम की कॉम्बिनेशन मैं आपको लाइव बना कर दूंगा जो कि हेड टू हेड में काम करेगी और एसएल में भी काम कर सकती है, तो उसको भी देख लेंगे दोस्तों, वो भी कॉम्बिनेशन में बना के इसी वीडियो में दिखाऊंगा, जिससे आपको और भी क्लियर हो जाएगा कैसा टीम इस मैच में खिलाना चाहिए। तो दोस्तों पूरे वीडियो में बने रहेंगे, स्टेप बाय स्टेप पूरी एनालिसिस को समझेंगे और आप इजीली विन कर जाएंगे इस मैच में। एक बात और मैं बोलूँगा दोस्तों, अगर हमारे चैनल में आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को SUBSCRIBE कर लेंगे, बेल आइकन भी जरूर दबा लेंगे ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही तक पहुंचे। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के बाद आपको 6 टीम वाली जो वीडियो होती है वो सुबह 8 बजे अपलोड हो जाती है, तो उसको भी देखना आपको जरूरी है। 6 टीम की कॉम्बिनेशन मैं ग्रैंड लीग की देता हूं, तो वो भी आपको वीडियो देखना है दोस्तों अगर विन करना चाहते हैं इस आईपीएल में। तो, तो, तो चलता हूं दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी एनालिसिस समझाता हूं। तो जैसा कि आप लोग जान रहे हैं मैच नंबर 8 है चेन्नई और यहाँ पे पंजाब के बीच में ये मैच खेला जाएगा, जो कि 16 अप्रैल का दिन रहेगा, फ्राइडे, और 7:30 बजे ये मैच आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि दोस्तों कल का ही दिन है। ये मैच आपको वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में होगा दोस्तों, जो कि आज का मुकाबला वहीं पर खेला जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो 2-3 मैच हुए हैं वहाँ से जो एवरेज स्कोर निकल कर आ रहा है 175 रनों की एवरेज स्कोर निकल कर आ रही है, और जो बैलेंस पिच है वो 45% बिहेव कर रही है और बैटिंग पिच 55% बिहेव कर रही है दोस्तों। ये पिच पेसर को यहाँ पे 67% का सपोर्ट मिल रहा है और स्पिनर को 33% का सपोर्ट मिल रहा है। ओवरऑल बैटिंग पिच ही है दोस्तों। तो यहाँ पे बैटिंग पिच है, लेकिन दोस्तों एक बात आप ध्यान रखेंगे कि विकेट भी गिरते हैं, विकेट भी अच्छा खासा गिरते हैं तो आप बॉलर को नज़रअंदाज नहीं करेंगे, बॉलर को भी अपने टीम में रखेंगे और बैट्समैन तो आपको रखना ही रखना है। परफेक्ट कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा आपको टीम का दोस्तों। वेदर यहाँ पे क्लियर स्काई रहेगी और टेम्परेचर 29.35 डिग्री की टेम्परेचर इस मैच में आपको देखने को मिल सकती है। अभी तक दोस्तों यहाँ पे तीन मुकाबले खेले जा चुके हैं, लेकिन एक मुकाबले का मैं अपडेट नहीं दे रहा क्योंकि वो मुकाबला चल रहा है। दो मुकाबले जो पहले हुए हैं उसमें दोस्तों एक मुकाबला पहले चेजिंग करने वाली टीम जीती है और दूसरा मुकाबला पहले बैटिंग करने वाली जीती है। दोनों ही एक एक मुकाबला जीते हैं और हाईएस्ट स्कोर दोस्तों अभी तक यहाँ पे 221 रनों का बना है छह विकेट के नुकसान पे, जो कि पंजाब ही बनाई है। और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो एक सौ अट्ठासी रनों की बनी है सात विकेट के नुकसान पे, जो कि सीएसके ही बनाई है। तो यहाँ से आपको समझ में आया कि जो दोनों टीम भिड़ने वाले हैं, एक लोएस्ट स्कोरर है और एक हाईएस्ट स्कोरर है दोस्तों, लेकिन दोनों में तगड़ी आपको यहाँ पे दिखने वाली है जुगलबंदी दोस्तों, अच्छी यहाँ पे खेल आपको इस मैच में देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो लास्ट के पांच मैच इन दोनों के बीच में खेले गए हैं उसमें क्या रिजल्ट रहा है। तो जो लास्ट के पांच मैच खेले गए हैं मात्र पंजाब एक ही बार विनर रहा है और चेन्नई दोस्तों चार बार विनर रहा है। तो यहाँ से आपको समझ में आया कि 80% के रेशियो के साथ चेन्नई जीतते आ रहा है जब ये आपस में भिड़ते हैं। आप बात कर लेते हैं ऑल ओवर यहाँ पे तेईस मुकाबले इन दोनों के बीच में खेला गया है हेड टू हेड पूरे आईपीएल सीजन में दोस्तों जितने भी आईपीएल अभी तक हुए हैं वहाँ से चेन्नई दोस्तों चौदह मुकाबला जीता है अभी तक और पंजाब नौ मुकाबले जीतने में कामयाब रह चुका है। अब बात कर लेते हैं जो इनकी करंट फॉर्म चल रही है। तो दोस्तों सीएसके की जो करंट फॉर्म चल रही है जिसमें से वो रिसेंट के पाँच मैचों में तीन मुकाबले जीता है और दो मुकाबले लॉस किया है। पंजाब की बात करें तो ये दोस्तों पंजाब ती, भी तीन मुकाबले जीता है और दो मुकाबले लॉस किया है। एक और ख़ास बात दोस्तों जो कि अभी पहला मुकाबला ये दोनों खेल कर आ रहे हैं, दोनों ही पहला पहला मुकाबला इस आईपीएल में खेल चुके हैं, लेकिन दोस्तों चेन्नई अपना पहला मुकाबला लॉस कर कर आ रहा है और पंजाब अपना पहला मुकाबला जीत कर कर आ रहा है दोस्तों। तो ये बात अपना ध्यान में आप रखेंगे ज़रूर। अब बात कर लेते हैं इस मैच में जीतने की चांसेस किसकी ज़्यादा है। तो दोस्तों चेन्नई की जीतने की चांसेस 55% है इस मैच में और पंजाब की मात्र 45%। चेन्नई इस मैच में फेवरेट टीम रहने वाला है जिसके जिसके तरफ से बोली ज़्यादा लगेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप देखना देखने की बात ये रहेगी कि कौन जीतता है। तो मेरे प्रेडिक्शन से आप चलिएगा तो इस मैच को शायद पंजाब ही जीतेगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे फेवरेट टीम यहाँ पे आपकी यहाँ पे चेन्नई रहने वाली है। आप दोस्तों पंजाब की तरफ से भी लगा सकते हैं, लेकिन चेन्नई भी जीत सकती है। चेन्नई तगड़ी टीम है, लेकिन इनके तरफ उतने धाकड़ बल्लेबाज नहीं है कि जो इनको जिता सके, लेकिन जीत सकती है चेन्नई भी और फेवरेट टीम भी चेन्नई ही रहने वाली है, लेकिन पंजाब भी जीत सकती है इस मैच को। मेरे प्रेडिक्शन से पंजाब ही जीतेगी, आप अपना देख लीजिएगा दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इस मैच को आप कहां देख सकते हैं। तो स्टार स्पोर्ट नेटवर्क पे इस मैच को आप देख सकते हैं और लाइव स्ट्रीमिंग में डिज्नी हॉटस्टार पे इस मैच को आप लुत्फ उठा सकते हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं रिसेंट के फॉर्म, मतलब जो इनके Playing 11 इस मैच में रहने वाली है पंजाब की तरफ से, उसके बाद और उनका कौन सा प्लेयर फॉर्म में है कौन सा नहीं है वो बताऊंगा। तो दोस्तों इस मैच में जो Playing 11 रहने वाले हैं K Rahul, Mayank Agarwal, Chris Gayle, Nicholas Pooran, दीपक हुडा रहेंगे दोस्तों, एस खान आपको देखने को मिल जाएंगे, आर मेड्रिथ, रिचर्डसन देखेंगे दोस्तों, मोहम्मद शमी और मुरुगन अश्विन की जगह रवि बिश्नोई खेलते हुए आपको दिख जाएंगे। अभी फाइनल अपडेट आई नहीं है, लेकिन आएगी तो आपको अपडेट टेलीग्राम पे मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक होगा, वहां से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं अक्षदीप सिंह भी खेलते हुए इस मैच में आपको दिख जाएंगे, जो कि पिछला मैच में धाकड़ परफॉर्मेंस किए थे दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इनकी जो परफॉर्मेंस चल रही है। तो दोस्तों ये जो चार पॉइंट आप देख पा रहे होंगे ये रिसेंट का Dream11 पॉइंट है। एक पॉइंट तो पिछला मुकाबला का जो है, जो पिछला मुकाबला ये खेल कर आ रहे हैं Vivo IPL में, और उससे पहले दोस्तों ये तीन पॉइंट जो होंगे वो कोई भी अभी लीग खेले होंगे ये सारे प्लेयर, वहाँ से जो इनका Dream11 पॉइंट हासिल किए थे वो यहाँ पे है दोस्तों। लेकिन यहाँ से आपको समझ में आ जाएगी कौन से प्लेयर फॉर्म में चल रहे हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं के राहुल के बारे में। तो के राहुल पिछला मुकाबला में दोस्तों एक सौ चालीस पॉइंट दिए थे Dream11 पे, उससे पहले ये फॉर्म में नहीं थे, अट्ठाईस और दो दो, तो पॉइंट तो ये पहले नहीं दे रहे थे, लेकिन पिछला मुकाबला में ये 140 पॉइंट दिए हैं और आपको मैंने कप्तान भी बनाकर इनको दिया था। अगर आप बनाए होंगे तो आप पक्का जीते होंगे दोस्तों। मयंक अग्रवाल खेलेंगे इस मैच में, जो कि पिछला मैच में 20 पॉइंट दिए थे, उससे पहले 35, 25 और 24। ये भी बड़े पॉइंट नहीं दे पा रहे, लेकिन देने में सक्षम है, ये भी आपको बड़े पॉइंट दे सकते हैं। 58 पॉइंट क्रिस गेल दिए थे पिछला मैच में, उससे पहले 16, 24 और 2। निकोलस पूरन दो ही मात्र पॉइंट दे पाए थे पिछला मैच में, उससे पहले 39, 8 और 26। दीपक हुडा की बात करें तो दीपक हुडा 114, उससे पहले पचासी, 13 और 4। एस खान की बात करें तो 11, 26, 45 और 3। एस खान दोस्तों एक ग्यारह छब्बीस पैंतालीस और तीन। यहाँ पे आर मैड्रिड की बात करें तो तेईस बासठ छः चौंसठ। रिचर्डसन की बात करें तो इकतीस पैंतीस आठ और जीरो। यहाँ पे मोहम्मद शमी की बात करें जो कि बासठ पॉइंट दिए थे पिछला मैच में, उससे पहले दो चार और माइनस दो। मुरुगन अश्विन दोस्तों पॉइंट नहीं दे पाए थे ज़्यादा, ये दोस्तों मात्र दो ही पॉइंट दे पाए थे, उससे पहले चार सैंतीस और सोलह। उसके जगह बिश्नोई खेल सकते हैं इस मैच में। अक्षदीप सिंह की बात करें दोस्तों नाइन्टी वन पॉइंट दिए थे पिछला मैच में, उससे पहले दो छप्पन और अंठावन। इस मैच में आपके की प्लेयर कौन रहेंगे वो जान लीजिए। तो यहाँ से आपको तो समझ में आया होगा ये स्टेटस से कि कौन से प्लेयर फॉर्म में है। अब इस मैच में जो की प्लेयर रहने वाले वो बात जान लीजिए। तो Mayank Agarwal, K L Rahul, Chris Gayle, Richardson, Mohammed Shami, Arshdeep Singh आपको इस मैच में खेलते हुए दिख जाएंगे Playing 11 के भूमिका में दोस्तों। तो ये मतलब की प्लेयर के भूमिका में जो आपके लिए की प्लेयर इस मैच में रहने वाले हैं वो यही प्लेयर रहेंगे दोस्तों, जिनको आप अपना टीम में रख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं चेन्नई की तरफ से। तो दोस्तों चेन्नई की तरफ से तो यही सेम टीम खेलेगी जो पिछला मैच में खेली थी। वहाँ पे दोस्तों प्लेयर स्टेटस की बात करें चार मैचों में तो दोस्तों यहाँ पे फाफ डुप्लेसी पिछला मैच में दो ही पॉइंट दे पाए थे, उससे पहले थर्टी एट, ट्वेंटी एट और सिक्सटी वन।
सुरेश रैना दोस्तों 79 पॉइंट दिए थे, उससे पहले 35, चौरासी और 8। अंबाती रायडू की बात करें तो पिछला मैच में 34 पॉइंट दिए थे, उससे पहले 13, छप्पन और संतानवे। एम एस धोनी दोस्तों मात्र दो ही पॉइंट दे पाए थे, उससे पहले 12, 5 और 26। और गायकवाड़ की बात करें जो कि ओपनिंग करने आते हैं, जो कि 10 पॉइंट दिए थे पिछला मैच में, उससे पहले 43, 13 और 44। मोइन अली की बात करें जो कि 60 पॉइंट दिए थे पिछला मैच में, उससे पहले 2, 5 और 45। सैम करन की बात करें तो 60 पॉइंट दिए थे, 22 पॉइंट उससे पहले 32 और 12। रविंद्र जडेजा की बात करें तो 37, 55, 31 और 76। और ब्रावो की बात करें तो 31, 4, 70 और 43। शार्दुल ठाकुर दोस्तों 56 पॉइंट दिए थे पिछला मैच में, उससे पहले 87, 93 और 2। उसके बाद दीपक चहर की बात करें जो कि 4, 4, 16 और 105 पॉइंट दिए थे। तो यहाँ से आपको समझ में आएगा कि कौन से प्लेयर फॉर्म में है, किनको लेना चाहिए आपको इस मैच में। तो इस मैच में जो की प्लेयर रहने वाले दोस्तों आपके लिए वो रहेंगे Faf du Plessis, Suresh Raina, Ambati Rayudu, Sam Curran, Ravichandra मतलब रविंद्र जडेजा और आपके शार्दुल ठाकुर इस मैच में हो जाएंगे दोस्तों, जो कि आपको अपने टीम में रखना चाहिए, जो कि आपको की प्लेयर की भूमिका में दिख जाएंगे, जो आपको अच्छा पॉइंट दिला सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस मैच जो दोस्तों आपके लिए कप्तान और वाइस कप्तान के ऑप्शन कौन रहते हैं। तो, तो कप्तान के ऑप्शन आपके के एल राहुल रहेंगे, फाफ डुप्लेसिस, सैम करन और रिचर्डसन। और वाइस कप्तान के ऑप्शन दोस्तों Mayank Agarwal, Chris Gayle, R Meredith और शार्दुल ठाकुर आपके वाइस कप्तान के ऑप्शन हो जा सकते हैं। इनको दोस्तों आप कप्तान भी बना सकते हैं अपने ग्रैंड लीग के टीम में। तो दोस्तों यहाँ तक तो मेरी एनालिसिस थी, होप करता हूँ आपको पूरी एनालिसिस समझ में आई होगी। अगर समझ में आएगी तो एक लाइक तो जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, इतना मेहनत बस मैं आप ही के लिए कर रहा हूँ, बस आप जीतें। तो दोस्तों ये मेरी पूरी एनालिसिस थी, होप करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। अब चलता हूँ जो मैं आपको टीम बना के दिखाने वाला हूँ, एक टीम में बना कर दूंगा दोस्तों, और छः टीम वाली जो ग्रैंड लीग की टीम होती है, स्पेशल वीडियो मेरी 8 बजे सुबह अपलोड होती है, तो उसको भी देख लेंगे दोस्तों, बेल आइकन दबा लेंगे तो आपके लिए पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, और नहीं तो टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाएंगे, वहां से आपको वीडियो प्राप्त हो जाएगी। तो मैं यहां पे एक टीम आपको बनाकर दे रहा हूं जो कि आपके लिए दोस्तों हेड टू हेड और एसएल में काम कर सकती है, तो मैं यहाँ से बना कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों आपको कीपर के सेक्शन में यहाँ 3-4 ऑप्शन दिखेंगे, जिसमें से दोस्तों एम एस धोनी को तो आप रिप्लेस ही कर देंगे कि एम एस धोनी लेट से आते हैं और उतना कुछ परफॉर्मेंस है नहीं, तो आपको के एल राहुल को तो पक्का लेना है। और दोस्तों आपको मैं डिसाइड करने दे रहा हूं कि निकोलस पूरन को आपको रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए, आपके ऊपर मैं छोड़ रहा हूं। लेकिन दोस्तों इस मैच में निकोलस पूरन चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मुझे लगता है कि यहाँ पे इस मैच में क्रिस गेल नहीं चलने वाले हैं, तो आप निकोलस पूरन को रख सकते हैं, और नहीं तो इनकी जगह दीपक हुडा को भी रख सकते हैं, ये आपके ऊपर मैं छोड़ रहा हूँ। लेकिन दोस्तों मैं निकोलस पूरन को इस मैच में रख रहा हूँ। अब चलता हूँ बैटिंग के सेक्शन में। तो बैटिंग के सेक्शन में आपको सुरेश रैना को रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे 88% लोग इनको लिए हैं और पिछला मैच में 79 पॉइंट दिए हैं, लेकिन कोई इनकी चलने की संभावना है नहीं, चल भी सकते नहीं भी चल सकते, तो ये आपके ऊपर है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सुरेश रैना को मैं रख ले रहा हूँ, उसके बाद ही साथ ही साथ मैं फाफ डुप्लेसिस को रख रहा हूँ। आप क्रिस गेल को भी रख सकते हैं, मैं तो मैं इस, लेकिन क्रिस गेल को नहीं रखूँगा इस मैच में, अगर आपको रखना चाहेंगे तो रख सकते हैं। हालांकि यहाँ पे 86% लोग क्रिस गेल को रखे हैं, आप भी रखना चाहेंगे तो रख सकते हैं, लेकिन मैं क्रिस गेल को नहीं रख रहा हूं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे उनके जगह यहाँ पे अग्रवाल को रख रहा हूं दोस्तों, और मैं दीपक हुडा को रख रहा हूं। अगर आप चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकेंगे। और दोस्तों यहाँ पे सुरेश रैना को आप अगर रिप्लेस करना चाहेंगे तो अंबाती रायडू को रख भी सकते हैं, क्योंकि सुरेश रैना पहला मैच में चलें, इस मैच में मुझे नहीं लगता कि ये चलेंगे, तो मैं सुरेश रैना को भी रिप्लेस कर रहा हूँ। Faf du Plessis, Ambati Rayudu, Mayank Agarwal और दीपक हुडा, और यहाँ पे क्रिस गेल मतलब के राहुल और निकोलस पूरन तो हो ही गए हैं दोस्तों। तो ये यहाँ पे इतने रहेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों ऑलराउंडर के सेक्शन में। तो ऑलराउंडर के सेक्शन में मैं सैम करन को ले रहा हूँ। आप यहाँ पे दोस्तों और भी आपके ऑप्शन रहेंगे, जैसे कि जडेजा और उसके बाद दोस्तों मोइन अली रहेंगे। तो ये सब भी आपके ग्रैंड लीग के प्लेयर हो सकते हैं और स्मॉल लीग में भी खिला सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं सैम करन के साथ जा रहा हूँ, आप मोइन अली को भी ले सकते हैं और जडेजा को भी ले सकते हैं। लेकिन दे, देखते हैं दोस्तों अगर बॉलर के सेक्शन में जगह बनेगी तो उनको भी मैं रख लूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे मोहम्मद शमी को आपको रखना है, यहाँ पे आपको दीपक चाहर को भी रख सकते हैं, लेकिन मैं शार्दुल ठाकुर को रख रहा हूँ दोस्तों क्योंकि एसएल की टीम है। और दोस्तों मैं रिचर्डसन के साथ जा रहा हूँ और उसके बाद मैं अक्षदीप के साथ जा रहा हूँ दोस्तों। तो ये मेरी टीम बन गई कुछ ऐसी। यहाँ पे कप्तान तो मैं के राहुल को ही बनाऊँगा क्योंकि फोर्टी फाइव परसेंट लोग बनाए हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप यहाँ पे माइंड गेम खेलना चाहेंगे कि अगर के राहुल नहीं चलेंगे, इनसे ज़्यादा कोई ज़्यादा पॉइंट दे सकेंगे तो आप इनको वाइस कप्तान बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों हेड टू हेड का है, एसएल का टीम है, ज़्यादा रिस्क मत लीजिए, के राहुल को कप्तान बना दीजिए। और वाइस कप्तान दोस्तों अगर आप यहाँ पे दीपक हुडा को बनाना चाहेंगे तो बना सकते हैं, और नहीं तो दोस्तों नहीं तो अंबाती रायडू को आप बना दीजिए या फिर फाफ डुप्लेसिस को। और दोस्तों एक और है यहाँ पे सैम करन, तो सैम करन को भी बना सकते हैं, लेकिन मैं सैम करन के साथ जा रहा हूँ तो सैम करन को मैं वाइस कप्तान बना दिया हूँ दोस्तों। और जो मेरी टीम जो हेड टू हेड की टीम है वो कुछ ऐसी लगेगी। अगर कुछ चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकेंगे और नहीं तो सेम टीम से भी जा सकते हैं, आपको फ़ायदा मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे एक बॉलर ज़्यादा लिया है यहाँ पे आपके पंजाब की तरफ से, तो आप दोस्तों एक बॉलर यहाँ पे कम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप रिचर्डसन को भी रिप्लेस कर सकते हैं, तो रिचर्डसन को रिप्लेस करके आप यहाँ पे दोस्तों एक यहाँ पे डेवन ब्रावो को भी डाल सकते हैं और नहीं तो दीपक चहर को डाल सकते हैं। तो मैं दोस्तों डेवन ब्रावो के साथ जा रहा हूँ, आप दोस्तों किन्हीं और के साथ भी जा सकते हैं। हालांकि यहाँ पे दोस्तों जो कॉम्बिनेशन होगी वो इस तरह का दिखेगी जो कि आपको हेड टू हेड में काम करेगी और एसएल में काम करेगी दोस्तों। तो ये टीम आपकी कॉम्बिनेशन मैंने आपको दिखा दिया जिसको आपको लगाना है। अगर आपको कुछ चेंजेस करने का मन है तो कर सकते हैं और नहीं तो सेम टीम से जा सकते हैं, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा दोस्तों। तो ये मेरी थी आपकी हेड टू हेड की टीम और एसएल की टीम। अब जो छः टीम वाली जो वीडियो होती है वो सुबह आठ बजे अपलोड हो जाएगी, तो उसको भी आप ज़रूर देख लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे मैं वीडियो ख़त्म करता हूँ। अगर वीडियो पसंद आई होगी, आपको पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल हुआ होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, थोड़ा SUBSCRIBE भी चैनल को कर देंगे और थोड़ा सपोर्ट कर देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।